Hello everyone, this is HARSH RAJ from CONQUERORS. CONQUERORS के PDP लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था था कवर लेटर, यानी कि हम किस लेटर को, कवर लेटर को किस तरह से हम तैयार करते हैं अपने जॉब के लिए। और हमारा आज का लेक्चर है RESUME WRITING। RESUME WRITING basically इससे हमें ये पता चलता है रेज्यूमे से कि हम ज़रूर इसको, मतलब कि इस राइटिंग को, इस लेटर को हम किसी न किसी पर्पज़ के लिए बना रहे होंगे, जैसे कि जॉब के लिए या फिर कोई कंपनी प्लेसमेंट के लिए आती है तो उनको दिखाने के लिए कि हमारी ये रेज्यूमे बनी हुई है, यानी सब बनाते हैं इसको। तो, तो हमारा इससे ये माइंड में आता है कि रेज्यूमे मतलब कि हम जब भी बनाएँगे या फिर कवर लेटर तो हम बनाएँगे बेसिकली जॉब के लिए कि हमारी जॉब हो, हमारी जितनी अच्छी रेज्यूमे होगी, हम इसमें खुद के ये भी लगाते हैं सर्टिफिकेट्स वगैरह भी कि हमने यहाँ से ये सर्टिफिकेट्स लिए हैं, हमने वहाँ से वो सर्टिफिकेट्स लिए हैं। तो आप सब जगह अपने अपने सर्टिफिकेट्स लगाते हो इसमें, ताकि आपका रेज्यूमे और भी मतलब इफेक्टिव दिखे। आइए स्टार्ट करते हैं। रेज्यूमे, रेज्यूमे का मतलब क्या होता है? A written document of work experience, education and skills. एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है जो कि आपके वर्क एक्सपीरियंस को, एजुकेशन को और स्किल को बताता है कि आपने इतने, आपको इतना वर्क एक्सपीरियंस है, आपका एजुकेशन आपने यहाँ तक पढ़ रखे है, आपकी स्किल्स काफ़ी अच्छी है, इस, इस लाइन में इतनी अच्छी है, उस लाइन में उतनी अच्छी है। रेज्यूमे जो होती है वो शॉर्ट होती है, डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन होते हैं इसके, और ये लगभग जाता है एक से दो पेज का जाता है, जबकि कवर लेटर एक ही पेज का जाता है हमेशा, बट जो रेज्यूमे होती है वो कम से कम एक से दो पेजेस की जाती है। Why do you need a resume? हमें रेज्यूमे की क्या आवश्यकता है? Three reasons you need a great resume. तीन रीजन होते हैं एक ग्रेट रेज्यूमे को के लिए। पहला, gets employer attention and shows you are a good match for the job. आपको एम्प्लॉयर का पहला तो आपको वो देख, वो जानना होगा उसका अटेंशन क्या है बेस मेनली, कि आपको किस पर्पस के लिए वो आपको सिलेक्ट करेंगे कंपनी के लिए, और फिर आप उनको उस काबिल बन करके दिखाओ जॉब के लिए कि हम, हाँ हम इस काबिल तैयार हो चुके हैं, अब आप मेरा जॉब में ले सकते हो, प्लेसमेंट ले सकते हो मेरा। दूसरा, communicates your strongest skills and accomplishments to a future employer. मतलब कि खुद के जो स्किल्स है ना उसको कम्युनिकेट करो ज़्यादा से ज़्यादा और फ्यूचर एम्प्लॉयर के through. Gets you an interview, और ख़ुद को उस काबिल बनाओ कि आप एक इंटरव्यू दे सकते हो अच्छे अच्छे ये क्या बोलते हैं, अच्छे कगार पर। आपको उस काबिल खुद को बनाना होगा। फिर क्या है, पॉजिटिव फर्स्ट इंप्रेशन। आपको तो मैंने कवर लेटर में ही बता रखा है, मैं वापस से बता देता हूँ। आपको जब भी जाओगे रेज्यूमे देने या फिर ये इंटरव्यू देने, तो आपको पहला आपको बनाना होगा पॉजिटिव फर्स्ट इंप्रेशन, यानी कि पहला आपको बनाना होगा पॉजिटिव इंप्रेशन, कि आपकी जो इंप्रेशन है उनके सामने अच्छी बने। अच्छा, आपकी जी मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, कवर लेटर हमारे पहुँचने से पहले उनके टेबल पे या उनके पास हमारी कवर लेटर और रेज्यूमे पहुँचते हैं।
तो आपको कवर लेटर और रेज्यूमे को इतना इफेक्टिव बनाना है कि आपकी इंप्रेशन पॉजिटिवली ही बने, नेगेटिव ना बने। पॉजिटिव फर्स्ट इंप्रेशन का मीनिंग होता है a good feeling when you meet someone, like अच्छी फीलिंग जब हम किसी से मिलते हैं पहली बार। रेज्यूमे क्या बताता है? रेज्यूमे हमारे एक्सपीरियंस, एजुकेशन और स्किल्स को बताता है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि रेज्यूमे में बेसिकली तीन चीज़ें यूज होती है हमारी, एक वर्क एक्सपीरियंस, एजुकेशन और skills. Three reasons you need a great resume, same word, get employer attention, communicate your skills. हम हमें मतलब कि किसी से भी बात करने में या फिर किसी से भी हमें कम्युनिकेट करने में हमें जो अपनी कम्युनिकेशन स्किल उसको बेटर रखनी है। गेट एन इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए खुद को फिर वही रेडी करना। फिर आते हैं हम parts of a resume, key things to include. देखिए ऊपर में मैंने कुछ डार्क करके मतलब रख रखा है, बेथ बेनिथ करके लिखा हुआ है, वो हमारा क्या हो गया, नेम टाइप का हो गया। फिर इसमें अपन हम बुलेट पॉइंट्स का भी यूज करेंगे, फॉन्ट यूज करेंगे, अलग-अलग तरह की फॉन्ट यूज करेंगे। कहीं पे हम बुलेट, कहीं पे हम डार्क फॉन्ट यूज करेंगे, कहीं पे हम हल्की सी फॉन्ट यूज करेंगे, मतलब कहीं पे डार्क कहीं पे ब्राइट, इस टाइप के फॉन्ट यूज करने हैं। बीच में आपको बुलेट पॉइंट्स भी आप उसमें यूज करो ताकि इफेक्टिव दिखे। हमेशा आप जब भी पेपर देने जाते होगे कोई भी यूनिवर्सिटी की किसी भी लेवल पे, तो आपको हमेशा आपके फैकल्टी बताते होंगे कि आप हमेशा यूज करो बुलेट पॉइंट्स, ताकि जो आपका पेपर है ना वो ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखे और आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन करो। फिर लास्ट में आप वाइट स्पेस छोड़ोगे रेज्यूमे के, मतलब ये सब चीज़ कंपलसरी होता है एक रेज्यूमे बनाने के लिए। Key parts of resume, name and contact details. आप खुद के तो नेम दोगे ही, अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी दोगे, हेडलाइन और समरी दोनों करोगे, लिखोगे। आपकी हेडलाइन उसमें रेज्यूमे में, समरी उसको एक्सप्लेन करोगे स्मॉल पैराग्राफ में, वर्क एक्सपीरियंस बताओगे, एजुकेशन बताओगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे है ऊपर बेथ स्मिथ, ये हो गया आपका headline, headline, okay sorry Beth Smith. और ये जो नीचे नीचे दिया हुआ है वो हो गया आपका ये, पहले तो आपका नेम हो गया और कॉन्टैक्ट डिटेल्स हो गया यहाँ तक, ठीक है। Beth Smith 215 W State Street Mayfair W I S two two zero one, ये आपका हो गया नेम और कॉन्टैक्ट डिटेल्स। फिर जो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर है जिसमें बुलेट पॉइंट्स वगैरह लिख रखे हैं, इसमें आपका हो गया हेडलाइन समरी। आपको याद रहे हेडलाइन के बाद जो आप समरी यूज करोगे, समरी में आपको बुलेट पॉइंट्स यूज करना ताकि आपका रेज्यूमे इफेक्टिव दिखे। फिर करेंट जॉब, करेंट जॉब का मतलब क्या होता है, the job you have now, मतलब अभी जो मैं जॉब कर रहा हूँ ना, जैसे अभी मेरा जॉब क्या है, आप लोगों को मैं टीच कर रहा हूँ, आप लोगों को मैं PDP की ट्रेनिंग ले रहा हूँ, तो आप लोग कुछ नया बता रहा हूँ। मतलब कि जो हम, मेरा जो अभी जो तत्काल का जॉब चल रहा है ना, उसे हम कहते हैं करेंट जॉब।
रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब क्या होता है? मोस्ट रिसेंट फ़र्स्ट, यानी कि मोस्ट सबसे ज़्यादा रिसेंट हो, यानी कि अभी मतलब कि हाल में हुआ हो, लेकिन वो पहला होना चाहिए। जैसे होता है ना कि हाल में दो तीन चीज़ हो गए, पहले तो कोरोना आया, फिर क्या हुआ, लॉकडाउन लगाए गए। तो जो मोस्ट रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब होता है कि कोरोना आया, क्योंकि मतलब अभी वो रिसेंट में आया है, लेकिन पहले आया कोरोना आया था तब बाद में लॉकडाउन लगाई गई ना, वही मतलब है। फिर हमने वहाँ पे बताया था कि आप वहाँ पे यूज करोगे करोगे ये क्या बोलता है, वर्क एक्सपीरियंस और फिर एजुकेशन। अब वर्क एक्सपीरियंस बता रहे हो, यहाँ पे जो रेड से वो घेर रखा है मैंने, आपका हो गया वर्क एक्सपीरियंस। फिर मैंने कहा था एजुकेशन, एजुकेशन में भी इन्होंने बताया, मैंने बताया associate degree business administration and management North East Wisconsin technical college 2001 आपकी एजुकेशन हुई। एजुकेशन का क्या होता है? List in reverse chronological order. तो लिस्ट होती है एक टाइप की, किस ऑर्डर में होती है? रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, यानी कि जो मोस्ट रिसेंट है फर्स्ट उसको पहले लिखोगे, फिर उसके बाद वाली, फिर उसके बाद वाली। पार्ट वन में अब हम देखेंगे कि resume, part one of the resume, मतलब कि रेज्यूमे की जो पहली पार्ट हम लिखेंगे ना, उसमें क्या क्या लिखते हैं हम। तो मैंने आपको बता रखा था नेम और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। नेम किस तरह से लिखेंगे और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन किस तरह से लिखेंगे। पहले फुल नेम लिखेंगे, फिर पोस्टल एड्रेस लिखेंगे, फिर ईमेल एड्रेस, फिर telephone number. Name and contact information किस टाइप से लिखेंगे, नेम एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, फिर we will talk about what to include, where to put it. हम उसमें क्या क्या चीज़ को इंक्लूड करेंगे और उसको कहाँ पे हम पुट करेंगे। फॉर्मेट और ऑर्डर, इसके फॉर्मेट या फिर ऑर्डर कैसे होते हैं। Clearly show your full name, आप साफ साफ अच्छे फॉन्ट में लिखोगे अपने फुल नेम को। जैसे मेरा नाम हर्षराज है तो मैं सिंपली लिखूंगा H A R S H R A G, clearly, कोई हौच पौच करके नहीं। Two ways to write your name, दो तरीका होते हैं नेम लिखने के, सैली एन स्मिथ और सैली ए स्मिथ। तो जो इजी हो पढ़ने के लिए आप वही लिखना, ऐसा नहीं कि मतलब कि जैसे कि जो इजी हो इसका ये मतलब है कि आप उसको अपने नेम को ना वो क्या बोलता है डार्क कर देना, यानी थोड़े से उस पर ट्वाइस या थ्राइस आप उस पर पेन चला देना, ताकि ना उसको पता चला कि ये रेज्यूमे आपकी है, यानी कि मेरी है। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन क्या होता है? Current postal address, email address and telephone number. इसमें आपको इतना ही लिखना है। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आपको आप जहाँ पे अभी रह रहे हो वहाँ के एड्रेस, ईमेल, आपकी खुद की ईमेल एड्रेस और टेलीफोन नंबर देने हैं आपको। पोस्टल एड्रेस क्या होती है? The house number, street name, city, state, province, country and postal code और नंबर। मतलब पोस्टल एड्रेस का मतलब हुआ जैसे कि अभी मैं रह रहा हूँ जयपुर में, तो मैं जयपुर में जहाँ पे रह रहा हूँ वहाँ की पूरी डिटेल देनी है जो यहाँ पर हम वहाँ की एड्रेस पे देते हैं।
इस टाइप से hundred Main Street Los Angeles California nine zero two one zero U S A इस टाइप से। फिर ईमेल एड्रेस मैं बता देता हूँ, हमेशा ईमेल एड्रेस खुद के नेम से ही बनाना, जैसे कि conquerors two thousand two at rate Gmail dot com, जैसे मेरा इसकी चैनल की ये ईमेल है, जैसे इसमें दे रखा है Sally Smith at rate email dot com, S Smith at at rate Gmail dot com. ऐसे बनाना, ऐसा नहीं कि मतलब कि नाम कुछ और है बना लिया कुछ और नाम से, जैसे flower girl one two three at rate email dot com, या फिर कुछ लोग बना लेते हैं danger zone at rate email dot com. इस टाइप से आपको नहीं बनाने हैं। टेलीफोन नंबर, टेलीफोन नंबर आप दो दोगे, पहले आप अपने घर के दोगे और दूसरा आप अपने फ़ोन के दोगे। जैसे मैंने दे रखा है six one zero five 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 one two one two, ये आपके हो गए घर के नंबर। फिर six one zero two three two five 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 one mobile number, ये आपके खुद के पर्सनल फ़ोन नंबर होंगे। तो वो पूरा जब फॉर्मेट तैयार कर लिए अपन ने तो वो किस तरह से दिखने लगा, यानी कि name and contact information. Sally A Smith, hundred Main Street, Los Angeles, California nine zero two one zero U S A. Sally Smith at rate email dot com, six one zero five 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 one two one two home number हो गए आपके, six one zero two three two five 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 one mobile number हो गया आपके personal. Keywords, why are they important, example of using keywords. देखिए जब अपन मन में सुनते हैं ना कीवर्ड्स तो हमारे मन में एक विचार आता है, ये इतने इंपॉर्टेंट थोड़ी हैं, क्या होगा नहीं लिखेंगे तो, क्यों हम कीवर्ड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कीवर्ड्स का मतलब क्या होता है। Use to describe a job to applicant, मतलब कि कीवर्ड्स वो होता है कि वो use to describe a job, जो कि जॉब को डिस्क्राइब करता है एप्लीकेंट की की थ्योरी में। जैसे कि मैं एक एप्लीकेंट हूँ, मान के चलो मेरे पास, मतलब मेरे को क्या लगता है कि मतलब कि जॉब क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है, मैं जो उसको डिस्क्राइब करूँगा ना वो हो गया ये कीवर्ड। उसको मैंने मतलब कि कीवर्ड का बेसिकली इस्तेमाल यही होता है कि मैं अपने थ्रू से जॉब के बारे में क्या क्या सोच रहा हूँ वो। Client services coordinator, web discount corporation of Barcelona, Spain six full time client services coordinator. Responsibilities include greeting clients, answering telephones and performing other clerical functions. Requirements क्या क्या है? High school diploma and or business college program, 2 to 4 years of clerical or administrative experience, excellent organizational skills, typing speed of 30 words per minute. हमेशा जो टाइपिंग की स्पीड होती है ना वो मिनट के हिसाब से होती है, तो अपन उसको डब्ल्यू पी एम लिखते हैं, तो उसको आप वर्ड पर मिनट पढ़ना।
Word processing and database experience, good communication skills. If you'd like to work in an exciting environment for, for fax or email, your resume to Mr. Cal Corvo, email pcavro at rate w b web discount dot o r g dot e s. इस टाइप से आप लिखोगे। So what you so what you do to avoid this happening, this from happening, मतलब आप क्या ऐसी करोगे कि ये ऐसा, इसको मतलब कैसे आप अवॉइड करोगे। पहले आप इस तरह से लिखोगे। देखो मैं वापस से आपको मैं छोटी सी रेज्यूमे की ये दिखा रहा हूँ। Yelena हैन Hernandez two two eight five S Eisenhower B L V D Santa Clarita C A nine one three eight zero, telephone number six six one two eight three five nine seven two, Gmail steps Yelena dot Hernandez at at Yahoo dot com. फिर आप वहाँ पे लिखोगे ये heading client services coordinator very, फिर summary very organized and outgoing office manager with lots of experience working in a busy office environment, proficient in typing and Microsoft Office software. Resume hand, headline and summary. Information you need to include, prepare you to write your own. मतलब कि आप उसमें से कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन होगी जो कि क-, इन, होनी चाहिए उसमें वो, और फिर खुद को इतने काबिल बनाओ इसको पढ़ करके कि आप खुद के रेज्यूमे लिख सको। पहला तो आते हैं ऑब्जेक्टिव, क्योंकि हमेशा लेटर जब लिखते हैं ना अपन, या फिर अपन अगर लैब रिकॉर्ड का काम करते हैं तो उसमें भी अपन पहले ऑब्जेक्टिव का यूज करते हैं। Describe what the candidate was looking for in job, मतलब कि पहले तो आपको वो डिस्क्राइब करना हो कि कैंडिडेट जॉब में क्या चाहता है, कि वो क्या करना चाहता है हमारी कंपनी में आ करके। Headline, a phrase that highlights your values as a candidate for the position. मतलब कि हेडलाइन का मतलब क्या होता है, मतलब आपकी वैल्यू जो बताए, कैंडिडेट की पोजीशन जो बताए। मतलब कि देखो हमेशा आप हेडलाइन वही लिखोगे जो आप, जैसे कि आप बनना चाहते हो सॉफ्टवेयर डेवलपर, तो आप लिखोगे सॉफ्टवेयर डेवलपर, या फिर position coordinator, position, position software developer, इस टाइप से वो बताता है जो मतलब जो पूरे को का मतलब आपको सिंपली एक वर्ड में बता दे, इसको बोलते हैं हम हेडलाइन। जैसे देखो इसमें लिख रखा है प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर, देखो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर लिख रखा है, फिर उसने वो हो गई आपकी हेडलाइन। फिर हाईली मोटिवेटेड टेक सेवी से लेकर के आपकी जो सर्टिफिकेशन लास्ट मतलब फोर्थ लाइन में जो लिखी हुई है सर्टिफिकेशन प्रोफिशिएंट इन, वहाँ तक की तो आपकी समरी हो गई। और इसमें छः बुलेट पॉइंट्स यूज करें, जैसे product coordination, project setup and monitoring, project communication, Microsoft SharePoint, Microsoft Project and Microsoft Excel. ये आपकी हो गई bullet points. Short and specific होनी चाहिए, टू जनरल, जनरल नहीं बनानी आपको, आपको छोटी ही बनाइए लेकिन कुछ यूनिक बनानी है आपको। समरी का मीनिंग क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। ए शॉर्ट पैराग्राफ और list of your strength and experience, मतलब एक छोटी सी पैराग्राफ जो कि आपके स्ट्रेंथ को और एक्सपीरियंस को जो बताई। Abdul Al Saud, 1875 West Florida Ave, Atlanta G A 3035, telephone ये हो गया। फिर आपके वो हो गए, क्या बोलते हैं आपके ईमेल, फिर प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर आपकी हेडलाइन हो गई, फिर हाईली मोटिवेटेड से लेकर के highly motivated tech savvy professional with over five years experience in a fast paced consulting environment, extensive experience supportive senior consultants in high profile technology projects, expectational analytical ability and talent for managing information, certified associate in project management CAPM certification proficient in. उसके बाद फिर छः बुलेट पॉइंट्स हैं, मतलब आपको मैंने दो लाइन तो समझा दिए रेज्यूमे के, दो पॉइंट्स। पहला क्या, नेम एंड कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, दूसरा हेडलाइन एंड समरी। अब आते हैं लिस्ट वापस से, की स्किल्स क्या होती है। की स्किल्स हम किसको बोलते हैं, बुलेट पॉइंट्स को बोलते हैं। की स्किल्स हमेशा अपन हम किसको बोलते हैं, बुलेट पॉइंट्स को। ये चीज़ आप याद कर लो। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन का मत में क्या होती है, कोऑर्डिनेशन, सेटअप एंड मॉनिटरिंग, मतलब क्या होती है ना, मैं बताता हूँ आपको। मतलब कि ये मैंने कुछ मतलब कि अलग से वो छाट रखे हैं, जैसे जो चीज़ कॉमन होती है। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन में आप जैसे लिखोगे ना प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन, तो उसमें आप तीन तो बुलेट पॉइंट्स ये यूज कर लेना, project coordination, project setup and monitoring, project communication. Computer software program से आप यूज कर लेना Microsoft share point, Microsoft project और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। हमेशा माइक्रोसॉफ्ट का यूज करना ताकि इफेक्टिव दिखे। Overall short and specific headline, clear summary of strength and experience, bullet point list of key skills, connect to the job advertisement, uses keywords. इसमें भी आप लिख सकते हो कि आपको जॉब की एडवर्टाइजमेंट कहाँ से मिली, क्या आपके कॉलेज आई थी जॉब वाले लेने, या फिर आपने किसी पेपर में, न्यूज़पेपर में, या फिर अपने टेलीविज़न पे देखा है। अब रेज्यूमे क्या आता है पार्ट थ्री में, जो कि क्या है हमारा वर्क एक्सपीरियंस। वर्क एक्सपीरियंस में क्या क्या होगा, पहला जॉब टाइटल, फिर एम्प्लॉयर नेम, फिर उसके location, date of employment, brief description of duties. फिर हम वापस से आपको हम समझा देते हैं रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब होता है मोस्ट रिसेंट फर्स्ट। जैसे कि मैंने आपको पिछले बार एग्जांपल लिया था, लाइव एग्जांपल, कि क्या होता है ना, जैसे कि पहले कोरोना आया, फिर क्या आया लॉकडाउन हुआ, तो फिर मोस्ट रिसेंट फर्स्ट में हो गया आपका कोरोना। एक्सपीरियंस आप कैसे लिखोगे, office assistant, University of California English language programs 2009 present, Manage reception and telephones for 40 person office, develop data database to track in inquiries about application status, train temporary workers in office producers, फिर program assistant, international student office, University of California 2006 to 2009, arranged special events for international students, assisted programs directors in orientation and cultural exchange programs, reorganized office to be more efficient, volunteer coordinator, Shoreline Boys and Girls Club 2003 to 2006, led afternoon activity for group of children ages 10 to 17, managed activity budget for programs, recognized as volunteer of the year 2005। यानी कि एक्सपीरियंस में आप ऑफिस असिस्टेंट बता सकते हो, as a office assistant, as a program assistant, as a volunteer coordinator, तीनों के थ्रू। जैसे कि मतलब आपने पहले जो भी कर रखा है ना उसकी वो बता देना कि मैंने पहले ये कर रखा है, मेरे को इतने दिन के एक्सपीरियंस है, पहले मैं ये था, ये पोस्ट पे था, मैं ये काम करता था, मतलब वो बताना आपको। मैंने आपको इसलिए रीड करके नहीं बताया कि मैं इस लेक्चर को बोरिंग बनाऊँ, मैंने इसलिए रीड करके बताया क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना जो इसे रीड भी नहीं करते, बस देख करके टक टक हटा देते हैं। तो मैंने इसलिए रीड करा ताकि आप एक बार समझ लो कि मैंने क्या लिख रखा है इस पर। डिस्क्राइबिंग एक्सपीरियंस कैसे बताता हूँ। Action verb phrases, bullet list 3 to 5 times, no punctuation at end, no complete sentences. Action verbs क्या होती है? ग्रुप बाय जॉब और स्किल। एक ग्रुप होती है जो कि किसके द्वारा होती है? जॉब या स्किल के। पार्ट फॉर रेज्यूमे। अब एजुकेशन पे आते हैं। What to include in this section, इसमें क्या हम डालेंगे और ये क्यों इंपॉर्टेंट है। जॉब डिस्क्रिप्शन किस टाइप से होती है? एजुकेशन रिक्वायरमेंट्स में बीए और बीएस, 2 इयर्स एक्सपीरियंस। मतलब मान के चलो किसी बंदे ने बीटेक कर रखा हो, उसने बीटेक करा है, कितने दिन के एक्सपीरियंस है? 4 साल के एक्सपीरियंस है। बीटेक की है तो उसमें 4 साल की एक्सपीरियंस होगी ना, तो फिर वही बात है। मतलब बीटेक करने में 4 साल लगता है, तो आप इसमें लिखिए done BTech 4 years experience. मतलब एज ए एग्जाम्पल, ऐसा नहीं कि सोचना कि भाई बीटेक 4 साल की, ऐसा मत सोचना आप, ओके। जैसे आप मान के चलो आपने किसी कॉलेज में एज ए फैकल्टी आपने लेक्चर दिए हो, कितने दिन? 3 महीने, तो आप लिखना faculty on Galgotias University, 3 months experience, simple. For each education experience, name of the school, location, degree received, major और subject area, year of graduation, awards, honours, optional.
अवार्ड्स और ऑनर्स जो है कि आपने ये अवार्ड्स लिए, ये सब ऑप्शनल में, ये लिखना कंपलसरी नहीं है। बाकी ऊपर के पांचों बुलेट पॉइंट्स कंपलसरी, आपको नेम लिखने कंपलसरी है, लोकेशन देना कंपलसरी है, degree compulsory, subjected area compulsory और ईयर ऑफ ग्रेजुएशन कंपलसरी है। मेनी काइंड्स ऑफ डिग्रीज, मतलब बहुत तरह की डिग्रीज होती है, जैसे एक होता है ए ए या फिर ए ए एस, यानी कि associate of arts, associate of applied science. फिर B A B S, bachelor of arts, bachelor of science. Guys don't be confuse, आप लोग कंफ्यूज मत होना, क्योंकि हमारे यहाँ बी एस का मतलब, यहाँ पे बी एस ऐसा कोई नहीं होता, बी एस सी होता है जिसको हम लोग बैचलर ऑफ साइंस बोलते हैं, एम एस सी होता है जिसको हम लोग मास्टर ऑफ साइंस बोलते हैं। But in foreign, in different countries वहाँ पे एम एस बी एस बोलते हैं, bachelor of science and master of science. M A का मतलब होता है master of arts and M S का मतलब होता है master of science. M B A, master of business administration. Guys मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, जब भी आपकी प्लेसमेंट होती है ना, तो जो कंपनी वाले आते हैं ना, वो इंट्रो इंट्रोडक्शन लेने, इंटरव्यू लेने, वो कभी भी वो खुद नहीं लेते, वो हमेशा एम बी ए को यही स्टूडेंट को रखते हैं इंटरव्यू लेने के लिए, क्योंकि एम बी ए वाले अच्छे से इंटरव्यू लेते हैं। इसीलिए master of business administration, P H D, P H D एक डॉक्टरेट डिग्री है, मतलब एक डॉक्टर की डिग्री है। अगर आप उसे करोगे तो आप बेटर, मतलब कि अगर आप उसे करोगे तो आपके नेम के आगे डॉक्टर लग जाएगा, अगर आप बीटेक करोगे आपके नेम के आगे इंजीनियर लगेगा। रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर सेम हो गया, most recent first. Cornell University Ithaca N Y, M B A general management 2015, B A sociology 2009, awards dean's list 2008 and 2009। जैसे कि आप लिखोगे कि हमने Galgotia university Delhi done M B A general management 2015 या फिर कोई भी ईयर, फिर बी ए, ये सोशल आपने जैसे मान के चलो आप लिख देना B tech computer science branch 2011, awards जो जो आपको मिले हैं वो लिख देना। मतलब अवार्ड्स ऐसे लिखोगे जैसे कि डीन लिस्ट 2000, मतलब अवार्ड्स कब, क्या अवार्ड्स मिले आपको और कब मिले थे, बस उसके वो ईयर मेंशन करने हैं। डीन लिस्ट का मतलब क्या होता है, an award for students with high grades, मतलब कि डीन लिस्ट एक टाइप का वो हुआ, मतलब कि स्टूडेंट को जो अवार्ड मिलता है मतलब हाई ग्रेड के साथ, मतलब अच्छे ग्रेड के साथ। एक्शन वर्ब्स, एक्शन वर्ब्स हुआ verbs you should use in your resume, तो वैसे वर्ब्स जिसको हम अपन क्या करते हैं रेज्यूमे में यूज करते हैं। Examples, how to use them. General verbs, worked at X company. फिर जनरल वर्ब्स क्या क्या होते हैं, जैसे अपन लिखते हैं ना worked at X company, did sales at Y company, ये गलत तरीका है। Develop means to grow something, develop का मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ को ग्रो करना।
Increase means a make bigger. Increase का मतलब क्या होता है? धीरे धीरे बढ़ना, तो means a make bigger. Action verbs group by job और स्किल। जनरल वर्ब डू और मेक। जनरल वर्ब क्या होता है? डू या फिर डू या फिर मेक। इसका यूज करना आप जनरल वर्ब में ज़्यादा इफेक्टिव दिखेगा। Action verb develop, increase. Proposal, a plan. Proposal अगर बोलते ना, वो उसने उसके पास प्रपोजल लेकर के आया, यानी कि उसने उसको एक प्लान बताया कि इस ये प्लान से अपन करेंगे तो अपन ज़्यादा क्या होता है पैसे कमाएंगे, ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। ड्राफ्ट, ड्राफ्ट मतलब क्या होता है कि मतलब कि ड्राफ्ट कर देना, ड्राफ्ट मैसेज यानी कि एक मैसेज डाल देना। Means to prepare an early version और फॉर्म ऑफ अ टेक्स्ट, मतलब कि बोलते हैं ना ड्राफ्ट अ मैसेज, यानी कि मेरे को एक मैसेज आप डाल दो, मैं देख लूँगा बाद में। तो मतलब कि इसका मतलब होता है कि means to prepare an early version, एक अर्ली वर्जन के लिए प्रिपेयर होना, या फिर एक फॉर्म ऑफ टेक्स्ट को भी हम अपन ड्राफ्ट ही बोलते हैं। एडिट, एडिट का मतलब क्या मन में आता है? जैसे एडिट का मतलब ना लोग, बहुत लोग रियल लाइफ एग्जांपल में क्या समझते हैं ना, अच्छा वो फोटो एडिटिंग वाली क्या, वीडियो एडिटिंग वाली क्या, नहीं यार वो नहीं होता। एडिट का मतलब तो अगर अपन ने कोई भी चीज़ गलती कर दी ना वहाँ पे, तो उसको अपन हम उसको कट करके कुछ और लिख देते हैं, तो वो हो गया एडिट करना। मतलब एडिट में बेसिकली रियल लाइफ में क्या होता है, अपन पिक्सार्ट का यूज करते हैं, एडोब फोटोशॉप की यूज करते हैं, तो अपनी फ़ोटो क्या करते हैं, अपनी फ़ोटो को दूसरी जगह से क्रॉप करके किसी जाके अच्छे जगह पे, किसी मतलब कि किसी वैली में, किसी माउंटेन के पास जाके अपन लगा देते हैं ताकि अच्छे दिखे, लोग बोले वाह वाह भाई मस्त एडिटिंग है तेरी। नेगोशिएट यानी कि किसी चीज़ को नेगोशिएट करना। Try to reach an agreement, मतलब किसी एग्रीमेंट को क्या करना, कोशिश करना कि वो ट्राई रीच मतलब वहाँ तक पहुँच जाए। कोरस्पॉन्ड और मतलब उसके भी उसके ही जैसी। Means to communicate usually, means to means to communicate usually in written form, मतलब कि उससे कम्युनिकेट करना किसके फॉर्म में, रिटन फॉर्म में, ना कि ओरल के फॉर्म में। जनरल वर्ब्स क्या और एक्शन वर्ब्स। जनरल वर्ब्स में होते हैं दो ही वर्ड होते हैं, क्या राइट और टॉक, या तो लिखो या फिर बोलो। जबकि एक्शन वर्ब में क्या होता है, drafted, negotiated, edited, corresponded. Write का मतलब आपको पता है, टॉक का मतलब आपको पता है, ड्राफ्टेड का मतलब मैंने बता दिया, नेगोशिएटेड मतलब भी बता दिया मैंने, एडिटेड भी बता दिया और कॉरेस्पॉन्डेड भी बता रखा है मैंने। Presentation, how does your resume look, आपकी रेज्यूमे कैसे दिखेगी, उसके लिए आपको प्रेजेंटेशन अच्छी बनानी होगी। आपको मैंने प्रेजेंटेशन पिछले के पिछले लेक्चर में बता रखा है। Proof reading and editing, make sure that your resume has no edit. Editing का मतलब और प्रूफ रीडिंग का मतलब ये है कि आप बार बार उस रेज्यूमे को देख लो तीन चार बार, ताकि आप लास्ट में कंफर्म हो जाओ कि आपकी रेज्यूमे में एक भी मिस्टेक्स नहीं है। Two most popular of two most popular types of resume, पहला फंक्शनल, दूसरा क्रोनोलॉजिकल। तो दो पॉपुलर टाइप है रेज्यूमे के, पहला फंक्शनल है, दूसरा क्रोनोलॉजिकल। फिर आप लास्ट में खुद के रेज्यूमे लिखना ताकि आपको पता चले कि हाँ रेज्यूमे ऐसे लिखी जाती है। फिर आते हैं बात करते हैं प्रेजेंटेशन की।
प्रेजेंटेशन जो अपन जो लिख, इसमें प्रेजेंटेशन में किस किस चीज़ की ध्यान रखेंगे? प्रोफेशनली रिटर्न होनी चाहिए, यानी कि प्रोफेशनली लिखी जानी चाहिए और फिर इजी टू रीड या और पढ़ने में ये हमें आसानी हो। स्टैंडर्ड फॉर्मेटिंग रूल्स मतलब कि स्टैंडर्ड फॉर्मेटिंग रूल्स में यूज अ स्टैंडर्ड फॉन्ट मैंने आपको बता रखा, आप एक स्टैंडर्ड फॉन्ट यूज करोगे। Use bullet points bullet points की भी आप इस यूज करोगे। Use lots of white space कोशिश करो ज़्यादातर आप उसमें वाइट स्पेस छोड़ो। Use bold text and indents मतलब बोल्ड टेक्स्ट को यूज़ करो उसमें मतलब कोई कोई जगह को आप डार्क कर दो, यानी बोल्ड कर दो, इस टाइप से। जैसे मैंने आपको पहले भी ये वाली फिगर दिखा रखी है, अब इसका मतलब बताता हूँ। जो ऊपर में हमारे नेम होते हैं ना, उसको एरियल बोलते हैं। अपन को समरी के बाद बुलेट पॉइंट्स की यूज़ करने जिसको अपन बोलेंगे की स्किल्स फिर समरी को बोलेंगे कैलिब्री और आपको हर जगह पे बोल्ड फॉन्ट्स ही यूज़ करने हैं, ताकि लगे कि ये हेडिंग है। Read through your resume check for mistakes इसमें आपको रेज्यूमे में किस किस चीज़ का ध्यान रखना है? ग्रामर स्पेलिंग पंचुएशन और कैपिटलाइजेशन आपको ग्रामर का खास ख्याल रखना है। स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए पंचुएशन मिस्टेक भी नहीं होनी चाहिए। पंचुएशन लगाओ, जहाँ पे डॉट लगे वहाँ पे डॉट लगाओ, जहाँ पे एक्सक्लेमेटरी मार्क लगे वहाँ पे वो लगाओ। कैपिटलाइजेशन ऐसा नहीं कि अगर फुल स्टॉप के बाद आप डायरेक्ट स्मॉल लेटर से ही स्टार्ट करते नहीं। आप वहाँ पे कैपिटल लेटर से स्टार्ट करोगे, इस सब का आप खास ख्याल रखोगे। ईमेल और upload to a job website, आप इसको उनके ईमेल पे अपलोड कर दो रेज्यूमे को, अगर वो आप उनसे नहीं मिल सकते उस वक्त, आप उनके हाथों में नहीं दे सकते तो, या फिर उनके जॉब के वेबसाइट पे आप अपलोड कर दो। Sending your resume by mail, use higher quality paper, मतलब कि जब आप रेज्यूमे उनके ये ईमेल पे सेंड करोगे ना, तो जो आप रेज्यूमे बनाओगे, ऐसा नहीं कि मतलब कि कॉपी का पेज फाड़ लिया दो पेज और उस पर लिख दिया, नहीं, आप अच्छे क्वालिटी के पेपर में, हायर क्वालिटी के पेपर में लिखोगे, जो मतलब कि मतलब पेपर ऐसी अच्छी होनी चाहिए, अच्छी कंपनी चलेगा यार कोई भी होगा तो, पर पेपर की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। Stand out from the crowd, इससे क्या इफेक्ट पड़ता है मैं बताता हूँ। जैसे कि भीड़, एक भीड़ लगाई हुई है, जैसे यहाँ पे मैंने कितने तीन तीन छः सात आठ नौ दस ग्यारह, जैसे यहाँ पे ग्यारह जने की वो भीड़ खड़ी है, उसमें जो वो पहला बंदा है जो रेड कलर का है, उसने अच्छी क्वालिटी के पेपर में लिखा, तो ये इफेक्ट पड़ता है हमारी जॉब के रेज्यूमे पे। Two common types of resume मैंने पहले भी डिस्कस बताया है, दो टाइप्स के होते हैं, पहला फंक्शनल, दूसरा क्रोनोलॉजिकल। क्रोनोलॉजिकल रेज्यूमे क्या होती है, जिसमें अपन हम क्या लिखते हैं, work experience in chronological order, यानी कि रिसेंट, मोस्ट रिसेंट फर्स्ट वाली। रिवर्स क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब होता है मोस्ट रिसेंट फर्स्ट, और क्रोनोलॉजिकल का होता है मतलब होता है कि रिसेंट फर्स्ट। तो work experience in chronological order.
फंक्शनल रेज्यूमे का मतलब होता है इम्फेसिस इम्फेसिस ऑन एबिलिटीज, यानी कि एबिलिटीज़ पर क्या करना, इम्फेसिस करना। Graduated from higher high school और college, don't have a lot of work experience. अगर आप मतलब कि अगर आप जस्ट पास आउट हो किसी कॉलेज से, जैसे कि मैं जस्ट पास आउट हूँ किसी कॉलेज का, जैसे कॉलेज का नाम है एक्स वाई जेड कॉलेज, तो आप लिखोगे graduated from X Y Z college, और मैंने अब तक कहीं भी वर्क नहीं, काम नहीं करा है, तो आप लिखोगे don't have a lot of work experience. Importance of, इसमें आप क्या-क्या चीज़ का खास ख्याल रखोगे, इसमें गुड प्रेजेंटेशन होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। Proof read and edit your resume, आप बार बार उसको पढ़ रीड कर लो और जहाँ पे गलती दिखे उसको एडिट कर दो। आपको ये याद रखना है कि फंक्शनल और क्रोनोलॉजिकल रेज्यूमे में क्या डिफरेंस है। Carefully and through thoroughly research the job, मतलब आराम से, मतलब कि बहुत ही सावधानी से और थोरोली और बहुत ही अच्छे से अपने जॉब को, को, को रिसर्च करो कि वो जॉब में क्या-क्या चीज़ होती है, कितने प्लेसमेंट में आपको कितने पैकेज देगी, क्या देगी क्या नहीं देगी, सब कुछ इसके बारे में रिसर्च करो। फिर आइए, हमने जैसे कवर लेटर में कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करे थे, इसमें भी करते हैं। A resume is optional, you don't really need one to get a job. क्या ये रेज्यूमे ऑप्शनल होती है? नहीं my dear, resume optional नहीं होती है। रेज्यूमे को देना कंपलसरी होता है, जिससे हमारे किसके बारे में, एजुकेशन, एक्सपीरियंस और स्किल्स के बारे में पता चलता है। Why is it good to use white space and bullet points in a resume? It makes your resume easier to read. Resume should look all, मतलब कि अगर हम बुलेट पॉइंट्स का और फिर ये क्या बोलता है, बुलेट पॉइंट्स का और वाइट स्पेस का यूज़ करें तो हमें क्या अच्छा लगेगा, हमारी रेज्यूमे इफेक्टिव दिखेगी इस कारण से ना, और हमें पढ़ने में आसानी होगी। ऐसा नहीं कि वो अच्छा लग रहा है लगे, ऐसा नहीं कि मतलब कि वो हमें, देखिए अगर मैं एक लेटर लिखता हूँ तो मैं उसमें कोई भी पेन चेंज नहीं करता हूँ, कहीं पर भी बुलेट पॉइंट्स यूज नहीं करता हूँ, कहीं पर भी बोल्ड फॉन्ट यूज नहीं करता हूँ। तो क्या लगता है ना, मतलब एक पेज में बस लिख दिया गया है कुछ भी, अगर वो उसे सरसरी निगाह से ना देखे तो। बट रेज्यूमे में इसलिए यूज करने को कहा जाता है ताकि वो इफेक्टिव दिखे और आसानी हो हमें पढ़ने के लिए। What are the two examples of contact information? Your job title, telephone number और ईमेल एड्रेस। तो आपकी टेलीफोन नंबर और ईमेल एड्रेस कंपलसरी होते हैं कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में देने के लिए, ना कि आपके job title. Why do, why do employers use keywords? They make the job sound more important. They describe what employers are looking for in an applicant. मतलब कि कीवर्ड्स के वो लोग इसलिए यूज करना, करने को बोलते हैं कि कीवर्ड्स में वो ये बताते हैं कि वो प्रोजेक्ट के बारे में और वो कंप्यूटर प्रोग्राम्स के बारे में। तो कीवर्ड से वो ये जान जाए कि एप्लीकेंट जो है वो क्या चाहता है हमारी कंपनी से, वो हमारी कंपनी में क्या वर्क करना चाहता है, क्या वो अच्छा करना चाहता है।
A good headline in your resume should be pretty general. हमेशा एक गुड हेडलाइन बनाओ, ऐसा ये कह रहा है, जबकि ये जो कि प्रेटी लगे, मतलब सुंदर लगे, नहीं ऐसा गलत है। आप हमेशा हेडलाइन अच्छी बनाओ और हमेशा ज़्यादातर रिज्यूमे में हेडलाइन सेम ही होती है। When you writing, when you write the work experience section, how should you organize the information? Job that paid the most money first, job that was most recent first, job that was most recent last. तो आप वैसे जॉब को आप हमेशा सेलेक्ट करना चाहोगे जो भी मार्केट में नई नई आई हो। जैसे अभी, जैसे अगर, अगर किसी बंदे को अभी देखो, अभी आप हमारे फ़ोन में या फिर किसी के फ़ोन में या फिर कोई भी ये क्या बोलता है डिजिटलाइजेशन उठा लो, उसमें आप पहले देखना आप कुछ हो या ना हो आपके फ़ोन में, आपके फ़ोन में गूगल ज़रूर होगा। एम आई राइट? जब गूगल ज़रूर होगा उसमें तो आप क्या करोगे? अगर आपको गूगल आएगा तो आप, क्योंकि वो मोस्ट रिसेंट फर्स्ट है, आप उसमें ज़रूर जाओगे। तो वही बात यहाँ पे है, क्या आप वैसे कंपनी को हमेशा सेलेक्ट करना चाहोगे जो मोस्ट रिसेंट फर्स्ट हो? When writing the education section, how should you organize the information? Education qualification that the most recent first. देखिए सब में बात वही है, मोस्ट रिसेंट फर्स्ट वाले हमेशा सही होते हैं, क्योंकि मोस्ट रिसेंट फर्स्ट अभी वही होते हैं जो कुछ बेटर कर रहे होते हैं, को जो कुछ अच्छा कर रहे होते हैं और जो कुछ यूनिक कर रहे होते हैं। क्योंकि हमेशा जो कुछ यूनिक करते हैं ना, वही हमेशा टॉप लेवल पे रहते हैं। जैसे गूगल, गूगल एक बार उसने नाम कमा ली और वो हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा ही कर रहा है, तो वो हमेशा मोस्ट रिसेंट फर्स्ट में ही आता है। जैसा कि लोग बोलते हैं ना कि गूगल में अगर कोई गूगल में जो बंदा झाड़ू भी लगाता है ना, उसकी भी सैलरी अच्छी होती है। और वो बोले ना मैं गूगल में वर्क करता हूँ, वो उससे नहीं, ये नहीं पूछेंगे कि तू वहाँ पे झाड़ू लगाता है क्या, तू वहाँ पे ये काम करता है ना क्या, ये नहीं पूछेंगे। वो बोलेंगे गूगल में काम करता है, वाह कॉन्ग्रेचुलेसन यार। Action verbs are better than general verbs because they give an employer more information about what you do or did. True, ये सही है, क्योंकि एक्शन वर्ब्स के हमें हमेशा यूज करनी चाहिए ताकि हमारी ये जो रेज्यूमे है क्या दिखे, इफेक्टिव दिखे। Which of the following are examples of good resume formatting? Use bold fonts, सही बात है। यूज फोर डिफरेंट फॉन्ट्स, गलत। Use bullet points, true. Use, use lots of white space, good. इसमें तीन ऑप्शन सही है क्योंकि मैंने आपको पूरे रेज्यूमे पढ़ा रखे दिए। होप, थैंक यू, होप आपको ये पूरे लेक्चर अच्छे लगे होंगे और आशा करता हूँ कि आपको कवर लेटर से भी ज़्यादा इंटरेस्ट आया होगा रेज्यूमे पढ़ने में, क्योंकि रेज्यूमे छोटी सी टॉपिक है लेकिन इंटरेस्ट ज़्यादा है इसमें, क्योंकि हम इसमें डिज़ाइन की बात करते हैं, फॉन्ट चेंज करने की और भी तरह तरह की।
अगर आपको हमारे इस लेक्चर से कोई भी डाउट हो या फिर कुछ नहीं समझ में आया हो तो आप मेरे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो nine double zero six three zero three eight nine zero पर। और आशा करता हूँ बार बार हमेशा करूँगा कि आप कि मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश भी करूँगा कि आपकी मैं लेक्चर ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकूँ और मैं लाइव एग्जांपल्स आपको ज़्यादा देने की कोशिश करूँ, ताकि क्योंकि होता ये है ना, अगर हम लाइव एग्जांपल्स लेते हैं तो ना अपन ना कोरिलेट अच्छे से कर पाते हैं। जैसे अगर क्रिकेट का नाम ले लो तो क्या होता है ना कि और अच्छे से लोग को कोरिलेट कर पाते हैं, तो इसलिए thank you.